Hello friends, once again welcome back in my YouTube channel. दोस्तों मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं unique civil engineering make yourself unique. दोस्तों आप सब की एक क्वेरीज आ रही थी और प्लस मैंने कई लोगों को देखा कि वो लोग रेक्टेंगुलर isolated footing तो कर लेते हैं, बट जब मैं उनको बोलता हूँ कि स्लोप isolated footing करके दिखाओ तो उनको समझ में नहीं आता किस तरीके से करना है। तो मैं आज के वीडियो में यही डिस्कस करने वाला हूँ कि रेक्टेंगुलर और स्लोप ये दोनों कैसे डिजाइन करेंगे। मैं आपको दोनों के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। सो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, जितना आप सपोर्ट करो इससे डबल कर देना तो मेरे लिए भी अच्छा होगा और आपके लिए बेहतरीन होगा, क्योंकि मैं आजकल डेली आपके लिए दो वीडियो से एक स्ट्रक्चर का और एक बीआईएम का लेके आ रहा हूँ, तो आप ही थोड़ा बहुत हेल्प कर दो। चलो, तो मेरे पास एक मॉडल है, मुझे लगता है आपको मॉडल बनाना तो आता होगा। सो मैं इसको मॉडल को बनाने में आ, क्यों जाऊँ, क्योंकि मॉडल के मैंने ऑलरेडी बताए हुए हैं आपको, लगभग दस ट्यूटोरियल्स हैं मेरे। बेसिक ट्यूटोरियल देखना है तो आप देख लीजिए। मैं सीधे इसको एनालाइज करता हूँ और रन एनालिसिस करता हूँ। ठीक है, इस तरीके से मैंने इस पर यहाँ पे रन एनालिसिस कर लिया। अब मेरा जो नेक्स्ट है वो है कि इस पे फाउंडेशन की डिजाइनिंग किस तरीके से करेंगे। कई लोगों को पता होता है फाउंडेशन की डिजाइनिंग कैसे करते हैं, कई लोगों को नहीं पता होता है। तो देखिए किस तरीके से करना है। फाउंडेशन डिजाइन पे क्लिक करना है। यहाँ पे मैंने एक आइसोलेटेड पहले बताया हुआ है बट वो रेक्टेंगुलर था, और ये क्या है आपका, ये है आपका स्लोप। तो आपको क्या करना है, यहाँ से डेड और लाइव दोनों को इंक्लूड करना है। इंक्लूड करने के बाद यहाँ से रन STAAD फाउंडेशन पे क्लिक करना है। जैसे रन STAAD फाउंडेशन पे क्लिक करेंगे, दो मिनट का वेट करेंगे, आपके सामने एक नई टैब ओपन होके आ जाएगी। उस नई टैब में आपको अपने सारी सेटिंग्स कर देनी है और उसके अकॉर्डिंग हो जाएगा। और वेट करते रहिए। कल एक हमारी वीडियो आ रही है जिस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि पेडिस्ट्रियल किस तरीके से डिजाइन करते हैं। कुछ लोगों को नहीं पता होगा पेडिस्ट्रियल इन द सेंस कि फुटिंग के जस्ट जैसे कि एक स्टेप फुटिंग होती है ना, स्टेप फुटिंग, उस तरीके से कैसे डिजाइन करेंगे वो मैं कल आपको बताऊंगा। ओके, अब आपको सबसे पहले क्या करना है, STAAD.Pro जैसे ओपन होता है ग्रिड, आपको गलती से भी स्क्रॉल नहीं करना, पहले करना है click on grid. Click on grid से क्या होगा, ये कहीं भागेगा नहीं तो गायब हो जाएगा। आप में से कई लोगों को प्रॉब्लम आ रही होगी कि आपकी ग्रिड ओपन किया गायब हो गया। उसका रीज़न क्या रहता है, आप जब ओपन करते हो तो डायरेक्ट स्क्रॉल कर देते हो, नहीं, पहले क्लिक ऑन ग्रिड, याद रखना, बहुत छोटी चीज़ बट बहुत काम की चीज़। अब क्या करना है, अब आपको जाना है यहाँ से लोड एंड फैक्टर्स पे, और लोड एंड फैक्टर्स पे जाके generate load combination, generate load combination पे जाने के बाद आपको यहाँ से जाना है इंडियन पे, और यहाँ जाके आपको जनरेट लोड कॉम्बिनेशन करना है और ओके करना है, और फिर जनरेट लोड कॉम्बिनेशंस ओके, और इसको मैंने क्लोज कर दिया। नेक्स्ट स्टेप होता है आपका, यहाँ पे सीधे जॉब सेटअप पे जाना होता है और यहाँ पे create new job, create new job पे जाने के बाद यहाँ से आपको बताना है अपने जितने यहाँ पे अपना पहले तो जॉब नेम दे दो। Job name in the sense कौन सी फुटिंग है ये, तो ये है हमारी आइसोलेटेड है, आइसोलेटेड। अब इसके नीचे आप जाओ, यहाँ पे आइसोलेटेड है, आइसोलेटेड के नीचे जाओगे यहाँ पे तो ये आपको मिलेगा। और उसके बाद यहाँ पे जाओ, अपना कोड बदल लो, कोड आपका रहना चाहिए इंडियन, और इसके बाद यहाँ पे एस आई, और उसके बाद यहाँ से डेड लाइफ के अलावा सारे लोड्स यहाँ पे सेलेक्ट कर लो। सेलेक्ट करके यहाँ से नीचे भेज दो सबको, इस तरीके से नीचे भेज दो। अब क्या करना है आपको, अब करना है क्रिएट जॉब। जैसे ही क्रिएट जॉब पे क्लिक करोगे तुरंत आपके सामने यहाँ पे फुटिंग बन जाएगी, जिस फुटिंग का नाम रहेगा आइसोलेटेड फुटिंग्स। इस आइसोलेटेड फुटिंग पे क्लिक करना है, फिर डिज़ाइन पैरामीटर्स पे जाना है। बहुत ईजी स्टेप है, देखो कुछ भी नहीं करना है। और यहाँ से कंक्रीट लेना है, कंक्रीट में आपको इसकी प्रॉपर्टीज डाल दो, जैसे कि आपको यूनिट वेट डालना है तो वो 25 होता है। Unit weight in the sense density, ये ध्यान देना, डेंसिटी को यूनिट वेट बोलते हैं, सो कंफ्यूज मत होना, कई लोग हो जाते हैं। तो आरसीसी का डेंसिटी सबको पता होता है 25 kilometre per metre cube, 2500 KG per metre cube. Minimum bar spacing आप डाल सकते हो, सिर्फ 50 होता है इसमें, और मैक्सिमम बार स्पेसिंग कितना होता है 500 होता है। उसके बाद यहाँ पे स्ट्रेंथ कितनी होती है 25। ये 25 क्या है, M twenty five, M twenty, M thirty, जो भी यूज़ कर रहे हो वो आपका यहाँ पे आपको पुट कर देना है। ये 415 यूज़ कर रहे हो या 500 यूज़ कर रहे हो, सपोज मैं 500 यूज़ कर रहा हूँ तो 500 डाल दूंगा। यील्ड स्ट्रेंथ, यील्ड स्ट्रेंथ पता है ना आपको, जो क्या बोलते हैं high H Y S D bars होते हैं, 415, 500, 550, 600, वो आपको यहाँ पे डालना है। अब उसके बाद यहाँ पे मिनिमम बार आपको डाल देना है। मिनिमम बार इस पे हमने साइज डाल दिया एट एम एम, और इसके बाद डाल देना है यहाँ पे मैक्सिमम, मैक्सिमम हमने डाल दिया मान लीजिए यहाँ पे 25। और ये करने के बाद आपको जाना है यहाँ से कवर एंड सॉइल पे, और कवर एंड सॉइल पे जाके यहाँ पर आपको अपना बता देना है कि हमको बॉटम क्लियर कितना रखना है, यूनिट वेट कितना रखना है, सॉइल वेयरिंग कितनी रखनी है, ये आप खुद से डिसाइड कर सकते हैं। आप ये भी बता सकते हैं कि depth of soil above footings, footing के ऊपर कितना है, जैसे कि हम लोग जनरली क्या करते हैं डेढ़ सौ मतलब डेढ़ <coughs> मीटर रख देते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आपको जाना है फुटिंग ज्योमेट्री पे, जो कि आपको नहीं पता रहता है, और आप डायरेक्ट यहाँ से डिजाइन तो कर देते हो बट आप यहाँ से नहीं कर पाते हो स्लोप फुटिंग। तो स्लोप के लिए आपको करना पड़ेगा फुटिंग टाइप पे जाना पड़ेगा, यहाँ पे जाके यूनिफॉर्म थिकनेस को छोड़ के यहाँ पे स्लोप थिकनेस रखना पड़ेगा। जैसे स्लोप रखोगे आपके सामने तुरंत ही स्लोप आ जाएगा। अब जो फुटिंग होने वाली है स्लोप फुटिंग होने वाली है, मतलब सेटिंग आपकी हो गई। और ये कैलकुलेटेड डायमेंशन है जिसमें हम लोग कैलकुलेटेड डायमेंशन ही रखेंगे। और आगे हो सकता है मैं आपको और अलग टाइप और टाइप की फुटिंग दिखाऊंगा, जैसे कि इसेंट्रिक फुटिंग दिखाऊंगा। उसके अलावा मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसमें जैसे मैंने बोला पेडिस्ट्रियल, तो उनमें हम लोग सेटिंग्स चेंज करेंगे। बट अभी स्लोप के लिए बस इतना रखा, और इतना रखने के बाद आपको यहाँ से स्लाइडिंग्स हो गए, और स्लाइडिंग्स के बाद डिजाइनिंग पे जाइए और यस कर दीजिए। देखिए इस तरीके से स्लोप फुटिंग आपकी दो मिनट के अंदर डिज़ाइन हो जाएगी। सो प्लीज़ अभी वीडियो को अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना चैनल को यार, जिससे कि आगे भी मैं जल्दी जल्दी से आपके लिए बनाता रहूँ। और इसको क्लोज़ कर देना, और क्लोज़ करने के बाद यहाँ पे स्लोप फुटिंग्स पे करना है, design of isolated footings पे फर्स्ट क्लिक कर देना है। और क्लिक करते ही आपके सामने देखोगे तो ये देखो फुटिंग्स आपकी कौन सी तैयार हो गई, स्लोप फुटिंग्स तैयार हो गई। आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन आ रहा है तो प्लीज़ नीचे उस क्वेश्चन को कमेंट करना, सो दैट कि मैं नेक्स्ट वीडियो में उस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकूँ।
एलिवेशन आ गया उसका और ये उसका प्लान व्यू आ गया। प्लान व्यू आने के बाद यहाँ पर आपको यहाँ पे उसका जो भी साइज़ है वो साइजेस वगैरह आ जाएंगे। कॉलम का जो साइज़ था इसके अंदर कॉलम का साइज़ भी आ गया। पेडिस्ट्रियल अभी नहीं बताया मैंने, नेक्स्ट ट्यूटोरियल हमारा पेडिस्ट्रियल का है, तो आपको मज़ा आएगा वो भी जान के क्या होता है ये। और उसके बाद डिज़ाइन पैरामीटर्स ये हैं आपके सारे design parameter in the sense जो पुट किए थे वैल्यू वो वैल्यू यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद सॉइल प्रॉपर्टी जो आपने पुट किए थे वो आ जाएंगे। उसके बाद स्लाइडिंग एंड ओवरटर्निंग जो आपने डाले थे वो स्लाइडिंग्स आ जाएगी इसके अंदर। और ये जो लोड कॉम्बिनेशन जनरेट किए थे आपने वो लोड कॉम्बिनेशन जनरेट कर, मुझे थोड़ा जल्दी जल्दी बताना होता है क्योंकि मैं देखता हूँ लोग तीन मिनट दो मिनट में ही ख़त्म करना चाहते हैं वीडियो को। सो मुझे जल्दी जल्दी से एक्सप्लेन करना पड़ रहा है। आप वॉच टाइम को बढ़ा दो, इन द सेंस पूरा देखने लगो, मैं आराम आराम से एक्सप्लेन करूँगा क्योंकि ये मैं अपने जो क्लासेस होते हैं वो क्लास में एक एक घंटे में एक्सप्लेन करता हूँ। आप समझिए कितना डिटेल में जाना पड़ता है। ये फुटिंग साइज, फुटिंग साइज आपने मैंने इनिशियल तो इतना लिया वन मीटर, बट ये बढ़ जाएगा, इनिशियल सॉफ्टवेयर लेकर चलता है और फाइनल वो कुछ और देगा आपको। देखो यहाँ पे नीचे आओगे तो देखो यहाँ पे आपको कितना दिया, लेंथ दिया 1.75, विड्थ दिया 1.75, एरिया उसकी जो भी आई एरिया कैलकुलेट हो गया यहाँ पे। और एरिया कैलकुलेट होने के बाद यहाँ से आप देख सकते हो उसका जो मेन आपको डाटा मिलेगा वो ये है। क्या किसी भी फुटिंग को चेक करना है तो उसका सबसे पहले चेक कर लो। यहाँ पे देखो ये मोमेंट आएगा, यहाँ कहाँ से स्टार्ट है देख लो, मोमेंट सबसे पहले देख लो इसका मोमेंट क्या आ रहा है। और मोमेंट आने के बाद यहाँ पे आप यहाँ पे देखो ये check depth against the moment, मतलब मोमेंट चेक करो। मोमेंट के लिए इफेक्टिव डेप्थ का फॉर्मूला इसने डायरेक्ट कैलकुलेट कर दिया। उसके बाद इन डेप्थ कितना रखेंगे, मतलब उसको भी हम लोग देख लिए नीचे का डेप्थ। उसके बाद यहाँ पे इफेक्टिव डेप्थ इक्विवेलेंट रेक्टेंगल, तो उसको हम लोग क्योंकि रेक्टेंगल जैसा बनाना है बट रेक्टेंगल नहीं बनाना, तो उसके लिए हम लोगों ने ये ले लिया। और एम यू ये आ जाएगा आपका। और उसके बाद के यू मैक्स आप लोग मैनुअल में भी पढ़ते हो, के यू मैक्स यहाँ से आ जाएगा। लिमिटिंग फैक्टर यहाँ से आपको मिल जाएगा। उसके बाद M U max, M U max के लिए फार्मूला आपको पता है, एम यू मैक्स बड़ा होना चाहिए तभी आपका सेफ होता है। मैनुअल में भी आपको पता रहेगा, कॉलेज में भी आपने सीखा होगा। उसके बाद यही चीज़ जेड एक्सिस के लिए होगा। जैसे जेड एक्सिस होने के बाद ये देखो आपको प्लान ऐसा दिखेगा एग्जैक्टली। और उसके बाद इसका percentage of steel, shear stress, ये सब देखने के बाद आपको पता चल जाएगा ये सेफ है। तो इस तरीके से हम लोग इसको कंप्लीट कर सकते हैं। और आप एक बार इसको पढ़िएगा क्योंकि मैं कल फिर से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। देखिए आपका डेवलपमेंट लेंथ छोटा होना चाहिए अलाउेबल लेंथ से, तो देखो डेवलपमेंट एलडी आपका छोटा है अलाउेबल लेंथ से, तो क्या हो गया ये सेफ हो गया आपका इस तरीके से। अब देखो इसने फाइनल रिजल्ट क्या दिया, ये eight M M one thirty five की स्पेसिक्स पे ये बार डालने वाला है। आप इसको जब देखोगे, इसकी प्लान व्यू को देखोगे तो आपको ज़्यादा समझ आएगा। डिटेल ड्राइंग्स, इस डिटेल ड्राइंग में अगर आप इसको जूम करोगे तो आपको दिखेगा अच्छा ये इस तरीके से ये स्टेप्स करने वाला है ये। और उसके बाद ये आपको यहाँ पे डबल दिखेगा, इसका ये कॉलम दिखेगा। उसके बाद ये आपको इतना डेढ़ मीटर हमने स्पेसिंग दिया था ना इसको, तो इसने देखो डेढ़ मीटर की स्पेसिंग से ले लिया नीचे जाने के लिए। और उसके बाद यहाँ पे उसका ये प्लान भी आपको दिख जाएगा। ये फुटिंग नंबर वन के लिए आप चाहो तो फुटिंग नंबर इलेवन सबके लिए प्रिंट कर सकते हो। कैसे प्रिंट करना है मैं पहले ही बता चुका हूँ। सेव ड्राइंग एस पे जाओ, सेव ड्राइंग एस पे जाने के बाद आपको यहाँ से फुटिंग को सेव कर सकते हैं, मतलब उसका कुछ भी नाम दे दीजिए। ये देखिए डी डब्ल्यू जी, मतलब क्या हो जाएगा, ये ऑटोकैड के अंदर ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं बता दूंगा ऑटोकैड में ओपन होकर कैसा दिखता है।
अभी के लिए हम लोग इतना ही रखेंगे ऑटोकैड में ओपन करने के लिए, देखो इजीली हो जाएगा। फिर वहाँ पे क्यों ऑटोकैड में इंपोर्ट करना है, क्योंकि यहाँ पे हम डाल सकते हैं ऑटोकैड में बहुत easily drawing by title, project name, drawn by, drawing number, client, check, revision, approve, ये सब हम कर सकते हैं इसके अंदर। यहाँ पे आता है शेड्यूल ड्राइंग। शेड्यूल ड्राइंग आप देखोगे तो पूरा शेड्यूल बना के दे देगा वो, इस तरीके से शेड्यूल है। और यहाँ पे देखोगे तो फुटिंग के नंबर्स हैं और उनके साइज़, लेंथ, विड्थ आपको मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखो फुटिंग का जो साइज़ है वो आ जाएगा यहाँ पे, और फिर बार कितने एम एम का डालना है, एस टी एक्स में जेड में कितना डालना है वो भी आपको यहाँ पे कंप्लीट दे देगा। कितना अच्छा है ये, आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से ये दे दे रहा है। और फिर इसको जाके ऑटोकैड में जो चेंजिंग्स करनी है वो चेंजिंग कर दो, और इसको भी सेव ड्राइंग एस करके उसी तरीके से ऑटोकैड में इसको भी ओपन कर सकते हो। करके देखना, नहीं होता, कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट करना कि सर एक बार और बताइए क्या प्रॉब्लम आ रही है, किस तरीके से। देखिए जी ए ड्राइंग है, जनरल अरेंजमेंट, जिसमें आपको बता दिया जाएगा कहाँ पे कौन सी फुटिंग का पोजीशंस है, उनके क्या साइजेस हैं। यहाँ पे देखो ये सबके साइजेस आ जाएंगे। फुटिंग नंबर वन का साइज ये है, फुटिंग वन वन है ये, वन वन टू का साइज ये है। तो इस तरीके से आपको ये भी पता चल जाएगा। होप आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरीके से फुटिंग के डिजाइन करते हैं इसमें। और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको सपोर्ट करो यार, जिससे कि मैं नेक्स्ट वीडियो कल लेके आऊँ जिसमें मैं स्टेप फुटिंग के बारे में डिस्कस करूँ। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय सॉरी स्टेप फुटिंग में बोल रहा हूँ, और, और क्या बोलते हैं पेडिस्ट्रियल किस तरीके से लगाते हैं उसके बारे में। Thank you so much for watching this video, hope you like this guys. जय हिंद, जय भारत।